एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास में आपका स्वागत है। इसका जवाब है आपको पहले शिमला जाना चाहिए क्योंकि आप टॉइ ट्रेन को इंजॉई कर सकते हैं। गोरतलब है कि यदि आप दिल्ली से शिमला के लिए अपनी यात्रा शुरू करते हैं तो आप दिल्ली से ट्रेन से कालका तक जाएं तथा कालका से आप शिमला के लिए टॉइ ट्रेन पकड़े हैं। यदि आपके साथ बच्चे हैं तो इससे अच्छा कोई option अर्थात विकल्प नहीं है। आप सुबह 7.40 मिनट पर कालका शताब्दी ट्रेन से 11.45 मिनट पर दिल्ली से कालका पहुं सकते हैं। कालका में आपको लगी हुई हिमालेयन कुईन नामक टॉइ ट्रेन मिल जाएगी। यह ट्रेन कालका से دोबर 12.10 मिनट पर छूटती है। अब आपके मन में एक सवाल यह उत्पन हो रहा होगे यदि दिल्ली से शिमला वाली ट्रेन लेट हो गई तो टॉइ ट्रेन तो छूट जाएगी इसका आंसर है एसा कभी भी नहीं होगा क्योंकि टॉइ ट्रेन दिल्ली से कालका आने वाली टॉइ ट्रेन की सवारी लेने के लिए ही रुखी रहती है चाहे दिली से आने वाली ट्रेन कितनी भी लेट क्यों न हो जाए यहाँ टॉय ट्रेन आपको लेकर ही शिमला जाएगी यह बात याद रखें कि टॉय ट्रेन का टिकेट एक महने पहले ही अनलाइन बुक करा ले क्योंकि इस train का ticket उसके बाद नहीं मिलेगा toy train का ticket हो जाने के बाद ही आप शिमला में hotel book कीजिएगा यदि आप शिमला trip के लिए एक महने पहले toy train का ticket book करेंगे तो यह आसानी से मिल जाएगा परन्तु तत्काल booking की स्थिति में इसका ticket बिलकुल नहीं मिलेगा यह बात आप ध्यान रखें toy train दिल्ली से काल का आई शिमला जाने वाली सवारियों को बिठाने के बाद शिमला के लिए रवाना होती है toy train का यह 5-6 गंटे का सफर आपको तथा आपके बच्चों को ताउम्र याद रहेगा रास्ते में सो से अधिक tunnels से toy train गुजरती है जिसे बच्चे बहुत enjoy करते है toy train में आपके साथ कई foreigners भी होंगे आप उनसे भी बात कर सकते हैं तता सफर का आनन्द ले सकते हैं यह toy train बहुत ही धीमे चलती है जिससे आप train के बाहर natural beauty को भी निहार सकते हैं यह toy train बीच में दो से तीन जगे रुखती है जहां आप चाए काफी या हलका फुलका नाश्ता भी कर सकते हैं यह train आपको शाम को लगबख साड़े पांच बजे शिमला छोड़ देगी यकीन मानिए आपको यह 5-6 गंटे का toy train का सफर मालूमी नहीं पड़ेगा और आपका मन इस train से उतरने का ही नहीं करेगा पर क्या करें उतरना तो पड़ेगा क्योंकि शिमला जो आ गया है अब आप शिमला रेल्वे स्टेशन पहुचने के बाद अपनी होटल तक जाने के लिए कूली करें अब आप सोच रहे होंगे कि कूली क्यों करें इसका कारण क्या है इसका कारण यह है कि शिमला में खड़ी चड़ाई है तो आप luggage लेकर इस प्रकार की चड़ाई नहीं चड़ सकते हैं कूली केवल 50-100 रुपे में आपका पूरा लगेज आपकी होटल तक लेकर जाएगा तथा आपके होटल तक का रास्ता भी आपको गाइड कर देगा यदि आपका होटल शिमला सिटी से दूर है तो आप रेलवे स्टेशन से टेक्सी कर सकते हैं टेक्सी का किराया 200-300 रुपे के बीच होता है शिमला में होटल जहां तक हो सके हिमाचल टूरिज्म डिपार्टमेंट का ही बुक करें यदि हिमाचल टूरिज्म डिपार्टमेंट की होटल ना मिले तो ही अन्य प्राइवेट होटल बुक करें होटल आनलाइन ही बुक करें क्योंकि इस तरह से होटल बहुत सस्ते पड़ते हैं शिमला में आपको 1000 रुपे से 2000 रुपे प्रती दिन के हिसाब से अच्छा बजट होटल मिल जाएगा शिमला में अपनी होटल में चेक इन करने के बाद आप होटल के ही टेरिस पर शिमला की वादियों को देखते हुए चाय कौफी का आनन ले सकते हैं इसके बाद आप रात में माल रोड घुमने जा सकते हैं यदि आपके साथ बच्चे हैं तो शिमला में माल रोड तक पहुँचने के लिए हिमाचल टूरिजम द्वारा संचली दो लिफ्ट हैं आप अपनी होटल से पेदल पेदल इन लिफ्ट तक पांस से दस मिनट में पहुँच जाएंगे इन लिफ्ट का किराया केवल पांच रुपे होता है यह लिफ्ट देर रात तक अर्थाद 11 से 12 बज़ तक चलती रहती हैं आप पेदल भी माल रोड पर पहुँच सकते हैं प महां पर कई अच्छे बजट रेस्टोरेंट हैं महां आप डिनर कर सकते हैं इसके बाद आप लिफ्ट से नीचे उतर कर अपने होटल में रात में विश्राम करें इस प्रकार शिमला में आपका पहला दिन समाप्त होता है शिमला में दूसरी दिन आप अपने होटल में ब्रेकफास्ट करें तता होटल से बाहर टेक्सी स्टेंड पर आएं यहां से आप कुफरी, ग्रीन वेली, हिमलेंज जू देखने के लिए टेक्सी बुक करें टेक्सी के कराये लगबक 1000 रुपे लगेगा आप बारगेन करके उसे कम भी करा सकते हैं शिमला से कुफरी की दूरी लगबक 15 किलमेटर है कुफरी के रास्ते में आपको टेक्सी वाला ग्रीन वेली दिखाएगा ग्रीन वेली एरिया में आप हिमाचल प्रदेश की पारंपरिक ड्रेस बहन कर फोटो क्लिक करवा सकते हैं इस जगे कई फोटोग्राफर्स होते हैं जो आपकी फोटो क्लिक करते हैं तता फोटो आपकी होटल पर आपको शाम को डिलिवर कर देते हैं दस फोटो लगबग 2500 रुपए के पड़ते हैं इसके बाद आप कुफरी के पोनी काउंटर पर पहुचिए यहां से आपको कुफरी फन जोन तक जाने के लिए पोनी अर्थात घोड़ा करना पड़ेगा यह गोड़ा एक विक्तिक लिए 2500 से 300 रुपए में पड़ेगा तता या किराया आने तता जाने दोनों तरफ का होगा कुफरी फन जोन में आप तता आपके बच्चे कई सारी मज़दार फन एक्टिविटीज कर सकते हैं कुफरी फन जोन के पास ही माता जी का मंदिर है उसके भी आप दर्शन कीजिएगा इसके बाद घोड़े से वापस पोनी हायर काउंटर पर आ जाईए इसके पास ही हिमाले जू है आप उसे भी एक्स्प्लोर कीजिएगा जू से बाहर निकल कर आप अपनी टेक्सी से इंदरा टूरिस्ट पार्क जाईए यहीं पर इंदरा बंगलो है जहां पर भारत पाकिस्तान के बीच शिमला समझोता हुआ था यहीं पर हिमाचल टूरिजम डिपार्टमेंट का ललित केफे है आप उसमें लंच कीजिए ललित केफे का भोजन रीजनेबल तता बहुत लजीज होता है इसके बाद आपका टेकसी वाला आपको शिमला गुमात हुआ माल रोड पर छोड़ देगा आप टेकसी वाले को पेमेंट करके उसे छोड़ दीजिए इसके बाद आप दर रीज पर आ जाईए दर रीज माल रोड का चोक अर्थात मेदान है जहां चर्च, पोस्ट अफिस, सेंटर लाइबरेडी, महत्मा गांधी तथा इंद्रा गांधी की प्रतिमा है दर रीज में जनरल पोस्ट अफिस के पास से एक रास्ता जाकू टेमपल जाता है, आप उसे देखने जाईए जाकू टेमपल में जो हनमान जी की मूर्ति स्थापित है, वह पूरे शिमला से दिखाई देती है हनमान जी का जाकू टेमपल माल रोड से लगबग दो किलमेटर दूर है, आप आराम से आधे से पून गंटे में वहाँ पेदल पेदल पहुँच जाएंगे आप सो रुपे में टेक्सी से भी महाँ पहुँच सकते हैं, परन्तो आनन तो पेदल जाने में ही आएगा यदि आपके साथ छोटे बच्चे हैं, तो आप टेक्सी से जाकू टेमपल चाहिएगा जाकू टेमपल में हजारों बंदर हैं, इसलिए आप उनको खिलाने के लिए मंदिर के रास्ते की दुकानों से चने या खाने का सामान ले लीजिए मंदिर में आप हनमान जी के दर्शन के बाद बंदरों को अपने हातों से चने खिला सकते हैं यदि आपके साथ बच्चे हैं तो फिर वे तो इस मंदिर से वापस ही नहीं आना चाहेंगे आप बंदरों के साथ फोटो भी क्लिक कर सकते हैं क्योंकि यहां के बंदर आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे जाकू टेंपल घूमने के बाद आप वापस माल रोड आ जाईए इसके बाद आप माल रोड के दर रीज पर चाई, कौफी या आईस क्रीम इंजॉई कीजिए इसके बाद आप दर रीज पर इस्तित चर्च, पोस्ट आफिस तता सेंटल लाइबरेरी विजिट करें इसके बाद आप माल रोड पर घूमते हुए सकेंडल पाइंट तक जाएं सकेंडल पाइंट माल रोड का अंतिम छोरे सकेंडल पाइंट से ही पटियला के महराज ने बिटिश वाइसराई की बेटी का अपरहंड किया था इसके बाद आप माल रोड पर या लकड बाजार में इस्तित किसी रेस्टोनेर में डिनर करें तथा वापस अपनी होटल में जाकर रेस्ट करें शिमला में तीसरे दिन आप होटल में ब्रेकफास्ट काने के बाद टेक्सी बुक करके नाल देहरा देखने जाएं नाल दहरा में आप पोनी अर्थात घोड़े पर बेटकर गोल्फ कोर्स तथा नाग टेम्पल देखें नाल दहरा में जिस जगह मितुन चक्रवेर्थी की प्यार जुकता नहीं फिल्म की शूटिंग हुई थी आप वह पाइंट भी देखने जाएं ताता पानी में नदी का पानी स्थिर है जबकि कुल्लू में नदी का बहाव बहुत तेज है इसके बाद आप टेक्सी से वापस शिमला के माल रोड पर आ जाएं तता शिमला में अपने इस टूर की आखरी शाम माल रोड पर ही बिताएं माल रोड पर ही डिनर करें इसके बाद आप माल रोड पर इस्थित हिमाचल प्रदेश टूरिजम डिपार्टमेंट के आफिस में अगले दिन के लिए बस बुक कर सकते हैं जो कि आपको शिम्बला से मनाली लेकर जाएगी यदि आप चाहें तो शिम्बला से मनाली के लिए टेक्सी भी बुक कर सकते हैं शिम्बला से मनाली का टेक्सी का किराया 3-4000 रुपे का होता है जबकि बस का किराया 500-600 रुपे के बीच होता है इसके बाद आप अपने होटल में जाकर रेस्ट करें अगले दिन सुबह आप होटल से ब्रेक्फास्ट करके चेक आउट करें तथा बस या टेक्सी से मनाली के लिए निकल जाएं बस से मनाली जाएंगे तो आप कुल्लू में नहीं रुख सकते हैं टेक्सी बुक करके मनाली जाने का एक लाब यह है कि रास्ते में आप कुल्लू में रुख सकते हैं तथा आप वहां राफ्टिंग का आनद ले सकते हैं राफ्ट एक प्रकार की नाव होती है जो की रबर की बनी होती है इस नाव से आप व्यास नदी में राफ्टिंग कीजिएगा राफ्टिंग का चार्ज नदी में आप कितनी दूर तक राफ्टिंग करना चाहते हैं उस पर डिपेंड होता है जो कि 7500 रुपे से 2000 रुपे के बीच होता है यह चार्ज पूरी फेमिली का होता है यहाँ पर आपको जबरजस्त बार्गेनिंग करनी पड़ेगी में ही आप रेबिट पार्ग तता कुलू शॉल फेक्टरी भी विजिट कर सकते हैं इसके बाद आप सीधे मनाली आ जाईए मनाली पहुचकर अपनी पहले से आनलाइन बुक होटल में चेक इन कीजिए इसके बाद आप होटल में ही प्रकरती का आनन लेते हुए चाय कफी पीजिए इसके बाद आप होटल से बाहर निकल कर माल रोड पर आईए मनाली का माल रोड शिमला के माल रोड जैसा सुन्दर नहीं है मनाली की माल रोड एक छोटी सी सड़क है जिस पर कई सारे रेस्टोरेंट तथा छोटी बड़ी दुकाने स्थित हैं माल रोड पर ही आपको टेक्सी काउंटर से अगले दिन रोहतांग पास या स्नोपाइंट तथा सोलांग वेली तक जाने के लिए टेक्सी बुक करनी होगी टेक्सी का किराया एक हजार से डेड़ हजार रुपे के बीच होता है उलेक निये कि रोहतांग पास 15 मई के आसपास खुलता है यदि आप 15 मई के पहले मनाली आते हैं तो आपको स्नोपाइंट जो की गुलाबा होता है महा तक ले जाते हैं टेक्सी वाले रोहतांग पास जाना है तो आपको 15 मई के बाद मनाली आना चाहिए टेक्सी बुक करने के बाद आप माल रोड के रेस्टोरेंट में या अपनी होटल में खाना खा सकते हैं यह भी याद रखें कि एक मई से हिमाचल टूरिजम की होटलों में M.A.P. अर्थत मॉडिफाइड अमेरिकी प्लान चलू हो जाता है इसका अर्थ यही कि होटल में ब्रेक्फास्ट तथा डिनर करना अनिवारे हो जाता है जिसका पेशा आपके होटल बिल में जुड जाता है डिनर करके आप होटल में रेस्ट करें अगले दिन आप सुबह जल्दी उठकर ब्रेक्फास्ट करके रेडी हो जाएं सुबह 7 बजे तक आप होटल से रोहतांग पास या सनो पाइंट के लिए निकल जाएं यदि होटल में ब्रेकफास्ट इतनी जल्दी रेडी नहीं हुआ हो तो आप रास्ते में कई छोटे छोटे रेस्टोरेंट मिलेंगे वहाँ हेवी ब्रेकफास्ट कर ले क्योंकि सनो पाइंट पर मेगी और चाय ही मिलती है रास्ते में ही सेकडो दुकाने सनो बूट तता सनो सूट की मिलेंगी जहांसे आप सनो बूट और सनो सूट किराये पर ले ले और अपनी टेक्सी में रख ले यह ड्रेस तता जूते आपको 200 से 300 रुपए प्रती विक्ति पड़ेंगे यहाँ पर भी आपको बहुत ज्यादा बारगेन करना पड़ेगा स्नो पाइंट या रोहतांग पहुँचकर आप स्नो एक्टिविटी जैसे स्किंग, स्लेज आदी इंजोई कर सकते हैं स्नो एक्टिविटीज इंजोई करने के बाद आप अपने टेक्सी से सोलांग वेली आईए सोलांग वेली में ही आप लंच कर ले, लंच के बाद यहाँ आप पेराग्लाइडिंग कीजिए पेराग्लाइडिंग में पेराशूट से उड़ते फे नीचे आया जाता है इसका चार्ज साड़े तीन सो रुपे से दो हजार रुपे तक होता है यह चार्ज किस उचाई से आप उड़ना चाते हैं उस पर निर्भर करता है आप साड़े साथ सो रुपे वाला पेकेज लें इसमें लगबक पांच मिनट की फ्लाइड मिलती है दो हजार रुपे में आपको पेराशूट में पाइलेट के साथ 15 मिट तक आसमान में उड़ाए जाता है सोलांग वेली से आप वापस मनाली अपने होटल आ जाए होटल में रात का डिनर करें तदा उसके बाद माल रोड टहल आएं इसके बाद आप होटल में आकर रेस्ट करें अगले दिन आप ब्रिकफास्ट करने के बाद टेक्सी बुक करके होटल से चेक आउट करें आप अपना सामान टेक्सी में रख लें आप यह भी कर सकते हैं कि होटल से चेक आउट होने के बाद अपना सामान होटल में ही रिसेप्शन या स्टोर रूमें रख दें तथा उनसे कहें कि सामान आप शाम को उठा लेंगे इसके बाद आप टेक्सी से मनाली का प्रसिद, हिडिमबा मंदिर, मनु मंदिर, रोहरिच आर्ट गेलरी, नगर के सल घुमने जाएं रास्ते में ही आप लंच कर लें इसके बाद आप मोनिस्टी देखने जाएं शाम को पांच बज़े से धेरो वाल्वो बस मनाली से दिल्ली के लिए चलती हैं आप उनका टिकेट बुक कर लें आप शाम को वाल्वो बस स्टेंट पर टेक्सी से अपना सारा सामान उतार कर टेक्सी का पेमेंट कर उसे छोड़ दें इसके बाद आप दिल्ली जाने वाली अपनी वाल्वो बस में बेट जाएं यह वाल्वो बस आपको सुभह दिल्ली छोड़ देगी इस तरह आपका यादगार शिमला कुल्लू मनाली टूर समापत होता है यदि आप मनाली के पास मरनिकर्ण गुरुद्वारा गुमना चाहते हैं तो आपको मनाली में दो दिन की जगर तीन दिन रुखना पड़ेगा अब हम अपनी इस छे दिन की शिमला कुल्लू मनाली यात्रा का अधिकतम खर्च कितना पड़ेगा इस बारे में बात करते हैं बस ट्रेन तता टॉय ट्रेन का चार लोगों का कुल किराया अधिकतम 15,000 रुपे चार लोगों का 6 दिन का टेक्सी का कुल किराया 10,000 रुपे चार लोगों का 6 दिन का होटल का किराया 9,000 रुपे चार लोगों का 6 दिन का भोजन का खर्च 12,000 रुपे चार लोगों का 6 दिन का साइट सिंग तेथा एक्टिविटी का खर्च 10,000 रुपे चार लोगों का शिमला कुलू मनाली में 6 दिन का अधिक्तम कुल खर्च लगबग 56,000 रुपे यदि हम इससे चार्च डिवाइट करें तो प्रतिविक्ति खर्च आएगा 14,000 रुपे इस प्रकार आप केवल 14,000 रुपे में शांदार तरीके से टेक्सी को शामिल करते हुए शिमला कुलू मनाली घुम सकते हैं यदि आप आउनलाइन होटल बुक कर लेते हैं तो होटल का खर्च 9,000 रुपे से घटकर केवल 6,000 रुपे ही आएगा तो अब इंतजार मत कीजिए जल्दी ही शिमला कुलू मनाली घुमने का प्लान बनाईए यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उप्योगी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तथा बेल आइकन भी दबाईएगा थैंक यू